तो आज दोस्तों हमारे पास है मी का स्मार्ट टीवी 5A, जो कि हमारे पास है 32 इंच वाला, हालांकि और भी काफी सारे वेरिएंट आते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडिया नंबर 1 स्मार्ट टीवी का ब्रांड का लोगो आपको ऊपर में ही देखने को मिल जाता है। मी की ब्रांडिंग आपको साइड में देखने को मिल जाती है। साइड में आप देखेंगे तो काफी सारे की फीचर्स आपको यहाँ पर लिखे हुए देखने को मिल जाते हैं, जो कि पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। और हाँ, ये टीवी आता है 3 स्टार के पावर सेविंग रेटिंग के साथ, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये एक मेड इन इंडिया टीवी है। और हाँ, ऊपर में आप देखेंगे तो do not open warranty avoid का नोटिफिकेशन आपको ऊपर में ही बड़ा बड़ा चिपका हुआ देखने को मिल जाता है। अब अगर आप इस टीवी को खरीदते हैं तो खुद से ओपन मत कीजिएगा, नहीं तो वारंटी में प्रॉब्लम आ सकता है। तो चलिए जल्दी से बॉक्स को ओपन करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोग बॉक्स को ओपन कर रहे हैं। हालांकि बहुत अच्छे तरीके से पैकेजिंग की हुई है, देख सकते हैं, मतलब दो स्टेपलर अलग से मारे हुए हैं और टेप जो है ऊपर से अच्छे से मारे गए ताकि कोई नॉर्मल आदमी जब इसको खोले तो वो अच्छे से खोल ना पाए। लेकिन हम लोग इसको खोलते हैं, देख सकते हैं ऊपर में ही आपको दो टेबल माउंट स्टैंड देखने को मिल जाते हैं। कुछ यहाँ पर इंस्ट्रक्शन भी है, मैनुअल गाइड भी आपको देखने को मिलता है, एक अलग से पाउच देखने को मिलता है जिसमें आपको दो बैटरी, साथ में एक रिमोट और 4 स्क्रू भी देखने को मिलती है। पैकेजिंग काफी ज्यादा बढ़िया है, इतनी अच्छी तरीके से पैकेजिंग की गई है जिसकी वजह से आपकी जो टीवी का स्क्रीन है वो खराब नहीं हो सकता है। यहाँ पर ये Xiaomi का टीवी है तो Xiaomi में आपको वॉल माउंट अलग से खरीदना पड़ेगा, इसमें नहीं देखने को मिलता है। जब भी आप टीवी खरीदेंगे तो इंस्टॉलेशन के लिए आप जिसको बुलाएंगे वो वॉल माउंट लेके आएगा, उसके लिए वो 400 रुपए अलग से आपको देना होगा। टीवी आप देख सकते हैं बेजल काफी ज्यादा कम है, मतलब नीचे की तरफ आप देखेंगे तो जहां पर जो Xiaomi का लोगो है सिर्फ और सिर्फ उतना पतला यहाँ पर आपको बेजल देखने को मिलता है। पीछे की तरफ आप देखेंगे तो थिकनेस उतना ज्यादा नहीं है ना उतना कम है। देखा जाए तो नॉर्मल में हम इसको कह सकते हैं। पीछे का जो बॉडी आपको देखने को मिलता है वो प्लास्टिक का है, कहीं कहीं मेटल का भी यूज किया गया है, पर हाँ ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर प्लास्टिक बॉडी आपको पीछे की तरफ देखने को मिल जाती है। स्क्रीन को अच्छी तरीके से चिपकाया गया ताकि आपका जो स्क्रीन है उसमें कोई भी स्क्रैच ना देखने को मिले। पीछे आपको काफी सारे पोर्ट्स और बटन देखने को मिल जाते हैं, दो HDMI port, दो USB port, सारे पोर्ट्स आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं जो एक नॉर्मल टीवी में या फिर एक एंड्रॉइड टीवी में होना चाहिए। और नीचे की तरफ आपको स्पीकर देखने को मिलता है जो कि आता है 20 वॉट के ऑडियो आउटपुट के साथ। सेंटर में आपको पावर बटन देखने को मिलता है, वहीं पर जस्ट ऊपर में आपको एक व्हाइट कलर की एलईडी नोटिफिकेशन लाइट भी देखने को मिलती है। जब आप इसको ऑन करेंगे तो वो एलईडी नोटिफिकेशन लाइट आपको नोटिफाई करती रहेगी। मैं आपको बता दूं पोर्ट्स और बटन के अंदर 3.5 mm का ऑडियो आउटपुट जैक भी देखने को मिलता है, जहां पर आप अपने हेडफोन को, अपने ईयरफोन को कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से टीवी को ऑन करते हैं। तो अभी हम यहाँ पर देख सकते हैं अपने बेड पे ही रखे टीवी को सिंपल यहाँ पर ऑन कर रहे हैं। देख सकते हैं एलईडी नोटिफिकेशन यहाँ पर जलते हुए हमें देखने को मिल रहा है। तो टीवी को सबसे पहले आपको सेटअप करना होगा अगर आप पहली बार इसको ऑन करेंगे तो। हालांकि जो इंस्टॉलेशन वाला आएगा वो खुद से आपको सेटअप वगैरह करके दे देगा, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले आपको मी का लोगो देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको कुछ सेटअप करना होगा और सेटअप करने के बाद आपका जो टीवी है वो रेडी हो जाएगा।
दोस्तों अभी दो दिन हो गया है इस टीवी को यूज करते करते और अब मैं आपको बता पाऊंगा कि इसमें क्या चीज अच्छा आपको देखने को मिलता है, क्या नहीं अच्छा है।
आपको खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए।
रिमोट को आप कहीं भी पॉइंट करके यूज कर सकते हो। अगर आप दूसरे रूम से भी यूज करते हैं तो आपका जो रिमोट है वो काम करेगा। आप चैनल वगैरह चेंज कर सकते हैं, वॉल्यूम वगैरह को बढ़ा सकते हैं।
और जैसे कि आप लोग जानते हैं ये एक एंड्रॉइड टीवी है, तो एंड्रॉइड टीवी में सबसे ज्यादा जरूरी ये है कि इसका जो साउंड है और जो डिस्प्ले है वो काफी ज्यादा अच्छा होना चाहिए।
सिक्सटी इस टू नाइन के एस्पेक्ट रेशियो में आने वाला एच डी रेजोल्यूशन का एलईडी पैनल आपको देखने को मिलता है, जिसकी क्वालिटी ओवरऑल काफी ज्यादा बढ़िया है। 178 डिग्री का वीविंग एंगल आपको देखने को मिलता है, जिससे आप कहीं से भी देखेंगे तो कलर्स वगैरह आपको काफी ज्यादा पंची देखने को मिलेंगे। देखिए कलर्स की जो क्वालिटी है वो काफी ज्यादा बढ़िया है। यहाँ पर आपको विविध कलर्स देखने को मिलता है, जिसकी जो शार्पनेस है वो काफी ज्यादा है। जो आपको यहाँ पर ब्लैक देखने को मिलेगा वो काफी ज्यादा डीपर है, मतलब बहुत अच्छी तरीके से कलर सारे दिखाई देते हैं। पिछले वाले टीवी से अगर हम इसको कंपेयर करें तो इसमें डिस्प्ले क्वालिटी काफी ज्यादा बढ़िया की गई है। और हाँ, अगर आप यहाँ पर यूट्यूब वीडियो देखते हैं तो 1080p के मैक्सिमम रेजोल्यूशन पे देख पाएंगे। इसके अगर आप बॉर्डर्स वगैरह देखेंगे तो काफी ज्यादा थिन है। और हाँ, अगर हम साउंड की बात करें तो 20 वाट के स्पीकर के साथ काफी अच्छी आवाज आपको देखने को मिलती है। पर अगर हम बात करें यहाँ पर पिछले वाले टीवी से, तो पिछले वाले वेरिएंट में और इसमें काफी ज्यादा इंप्रूव किया गया है। इसमें आपको ऑडियो आउटपुट काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिलेगा। आप ओवरऑल जो ऑडियो है उसको आप 20 वाट पूरा भी यूज नहीं कर पाएंगे, आप इसको सिर्फ 30% 40% में ही हमेशा यूज करेंगे। ऑडियो काफी ज्यादा तेज है, काफी ज्यादा क्लीन है, काफी अच्छे तरीके से आप मूवीज वगैरह का मजा ले सकते हैं, जो कि एक टीवी में काफी ज्यादा जरूरी है। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिस्प्ले की क्वालिटी और साउंड की क्वालिटी काफी ज्यादा बढ़िया है। आप मूवीज का मजा यहाँ पर आराम से देख सकते हैं।
और हाँ, जैसे कि आप लोग जानते हैं ये एक एंड्रॉइड टीवी है, तो यहाँ पर आपको रैम, स्टोरेज सब चीज होना जरूरी है।
तो यहाँ पर आपको एक जीबी का रैम, आठ जीबी इंटरनल स्टोरेज और कॉर्टेक्स का A thirty five sixty four bit का क्वाड कोर प्रोसेसर मिल जाता है। माली का जी थर्टी वन का एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलता है और अभी के लिए ये टीवी रन करता है एंड्रॉइड 11 पे। और हाँ, सबसे बड़ी बात है कि ये टीवी नेटफ्लिक्स सर्टिफाइड है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया है। आप आराम से इसमें नेटफ्लिक्स का मजा ले सकते हैं। इसका इंटरफेस आप देखेंगे तो काफी ज्यादा सिमिलर है अगर आप बाकी टीवी से कंपेयर करें। जैसे कि आपको शुरू में देखने को मिलता है होम, डिस्कवर, नेटफ्लिक्स, ये सारे आपको प्री इंस्टॉल मिल जाते हैं। जितने भी टीवी वाले सारे ऐप्स है वो आपको इसमें प्री इंस्टॉल मिल जाते हैं। और अगर कोई ऐप इंस्टॉल नहीं है तो उसके लिए आपको प्ले स्टोर दिया गया है, वहां पर जाके आप टीवी वाले सारे ऐप्स को इंस्टॉल कर पाएंगे। और इतना ही नहीं, अगर आप चाहें तो गेम वगैरह भी डाउनलोड कर सकते हैं जिसको आप टीवी में खेल सकते हैं। अपने रिमोट से अपने जॉयस्टिक को लगा के यहाँ पर आप मजा ले सकते हैं। और ये एक एंड्रॉइड टीवी है तो यहाँ पर आपको स्टॉक एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस तो मिलता ही है, साथ में आपको पैच वॉल का भी एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, जो कि Xiaomi का काफी ज्यादा कस्टमाइज है, तो उसका मजा आपको अलग ही देखने को मिलेगा। और हाँ, डुअल बैंड का वाईफाई सपोर्ट करता है, ब्लूटूथ भी कनेक्शन आपको देखने को मिल जाता है, जहां पर आप अपने हेडफोन, स्पीकर, जॉयस्टिक को भी कनेक्ट कर पाएंगे। ओटीटी प्लेटफॉर्म में आप एचडी कंटेंट देख पाएंगे। एंड्रॉइड टीवी है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप नॉर्मल टीवी के जैसा आप इसको यूज नहीं कर पाएंगे। इतना ही नहीं, आप इसको एंटीना लगा के भी यूज कर पाएंगे, डिश टीवी, टाटा प्ले या फिर आप किसी भी तरीके से यूज करना चाहें तो आप एवी लगा के यूज कर सकते हैं। आपको यहाँ पर एचडी का पोर्ट और एवी, ये सब फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इतना ही नहीं, आप अपने फोन को भी अपने टीवी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं मेरा कास्ट की मदद से, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया लगा मेरे को। और हाँ, यहाँ पर आपको गूगल असिस्टेंट भी देखने को मिल जाता है, यूनिवर्सल सर्च भी देखने को मिल जाता है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया है, आपको टीवी को और भी ज्यादा स्मार्ट बना देता है। और हाँ, अगर हम लास्ट में बात करें इसकी परफॉर्मेंस की कि इसकी परफॉर्मेंस कैसी लगी, तो देखिए परफॉर्मेंस मेरे को इसकी काफी ज्यादा बढ़िया लगी। अगर आप कंपेयर करेंगे इसके पिछले वाले वर्जन से तो काफी ज्यादा बेटर इंप्रूव यहाँ पर किया गया है। मतलब पिछले वाले वर्जन जो थे फोर ए, उसमें आपको इतना अच्छा एक्सपीरियंस देखने को नहीं मिलेगा जितना आप इसमें मजा ले पाएंगे। और हाँ, अगर हम बात करें इसकी प्राइस की, तो प्राइस सेगमेंट भी काफी ज्यादा बढ़िया है। चौदह पंद्रह हजार के अंदर आपको ये टीवी मिलती है, तो काफी ज्यादा बढ़िया तरीके से आप यहाँ पर मजा ले पाएंगे। प्राइस सेगमेंट के हिसाब से देखा जाए तो ओवरऑल काफी ज्यादा बढ़िया है। और हाँ, सबसे बड़ी बात है एक टीवी को खरीदने के बाद उसकी सर्विस, तो देखिए इसकी जो सर्विस है वो भी काफी ज्यादा बढ़िया है। टीवी तो आपको बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे, पर हाँ सर्विस उतनी ज्यादा अच्छी आपको नहीं मिलेगी। पर हाँ, Xiaomi में सर्विस आपको काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिल जाता है। मतलब एक दो दिन के अंदर आपका जो इंस्टॉलेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। और हाँ, अगर आपका खराब होता है एक दो साल का आपको वारंटी भी देखने को मिलता है, तो वो काफी जल्दी बना के दे देंगे। तो ये काफी ज्यादा बढ़िया लगा मेरे को। तो अगर आप इस टीवी को खरीदना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, जाके आप इसको बाय कर सकते हैं।